हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
साथियों नमस्कार। यदि आप काउंटर से waiting ticket लेकर किसी भी श्रेणी में यात्रा करते हैं वह अब मान नहीं होगा। इस पर कई दिनों से बहुत ही यात्रियों पर कार्रवाई की गई है, जिनकी संख्या कम से कम पचास हजार के आसपास हो गई है। जो यात्री waiting ticket लेकर जो अपने जो है स्लीपर वाले कोच में यात्रा करते थे, उनको अब वहां पर जुर्माना देना पड़ता था। हुआ क्या है कि सबसे पहले जब आप ई टिकट लेते थे, जिस तरीके से ई टिकट को आपने बुक कराया और यह आपको वेटिंग में मिला, तो इसका पैसा आपको रिफंड कर दिया जाता था। जिस अकाउंट से, जिस IRCTC के अकाउंट से आप पैसे कटाते थे, तो उस अकाउंट में आपका वेटिंग क्लियर ना होने पर वह पहले ही अमान्य माना जाता था। लेकिन waiting ticket में जो काउंटर से टिकट लेते हैं उसमें ऐसा नहीं होता था। उस पर आपको अभी इस समय जैसे आपका waiting ticket क्लियर नहीं हुआ तो आप waiting ticket लेकर आप काउंटर पर जाएंगे, इसके बाद ही आपको जो है पैसा रिफंड होगा। लेकिन यदि आप उसी ट्रेन में यात्रा करना चाहते हैं तो आप उस ट्रेन के सिर्फ जनरल बोगी में जाकर ही यात्रा कर सकते हैं, अन्यथा स्लीपर के किसी भी डिब्बे में जाकर आप यात्रा नहीं कर पाएंगे, इसका आपको जुर्माना देना पड़ेगा। यह रूल्स है। अब हुआ क्या है कि कई लोगों के बहुत सारे जो रेल मदद अपना ऐप है उस पर बहुत सारे लोगों की शिकायतें आई थी कि हमें waiting ticket वाले यात्री से असुविधा होती है और उनके कारण से हम अपनी यात्रा सही नहीं कर पाते हैं। उन जो शिकायतें गई हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए ये बड़ा फैसला रेलवे में लिया गया है कि waiting ticket वाले यात्रियों को sleeper coach में यात्रा नहीं करने दिया जाएगा और इसका विशेष अभियान चलाकर इस समय बावन से पचपन ट्रेनें हैं ऐसी जिन पर विशेष अभियान चलाया जा रहा है और उनमें जितने भी यात्री हैं उनको सबको जुर्माना दिया जा रहा है। इसलिए आप भी सतर्क रहें, आप भी किसी भी ऐसी ट्रेन में यात्रा ना करें। यदि आपका waiting ticket है आप उसको कैंसिल करवा दें, अन्यथा आप जनरल वाले बोगी में जाकर यात्रा कर सकते हैं। तो आशा करता हूं आपको वीडियो समझ में आया होगा। यदि आपका फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।